हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे ब्लाउज का बिल्कुल नया डिज़ाइन। आप दूसरे चैनल पे नहीं देखे होंगे, बिल्कुल नया और यूनिक डिज़ाइन है। तो यहाँ पर मैंने अपने साइज के हिसाब से ब्लाउज को कट कर लिया है, बैक नेक डिज़ाइन है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, शोल्डर हम लिए हैं साढ़े पाँच इंच, क्योंकि डिज़ाइन हमारा डीप नेक में है। आर्म होल की लंबाई ले लेंगे पौने छः इंच, यानी छः इंच में दो पॉइंट कम। और ब्लाउज का टोटल लंबाई यहाँ पर पंद्रह इंच में ले रहे हैं, चौदह इंच में हमें इसे रेडी करना है। सीने का चौथाई भाग नौ इंच और एक्स्ट्रा मार्जिन रख लेते हैं दो इंच बाहर के साइड। ऊपर से गले की चौड़ाई ले लेंगे ढाई इंच और गला का लंबाई यहाँ पर हम ले रहे हैं साढ़े ग्यारह इंच में। आप अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नीचे से गले की चौड़ाई ले लेंगे तीन इंच और सबसे पहले एक बॉक्स रेडी करेंगे। बॉक्स रेडी करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम गले में सेफ देते हैं तो आपकी गले की जो सेफ होती है अच्छी आती है। अब यहाँ पे देखिए राउंड शेप दे देंगे नीचे के साइड और नीचे से देखिए साढ़े तीन इंच पे आपको मार्क कर लेना है, बाहर के साइड एक इंच बढ़ा लेना है चौड़ाई को। उसके बाद से इस तरह का शेप देना है। अब हल्का सा अंदर के साइड करते हुए ऊपर के साइड शेप दे देंगे और डेढ़ डेढ़ इंच के दूरी पर इसको हम मार्क कर लेते हैं। डेढ़ इंच से आप दो पॉइंट बढ़ा ही लें। इस तरह से हम मार्किंग कर लेंगे एकदम बराबर बराबर से और अच्छे से इस लाइन को मिला लेंगे। लाइन को मिलाने के बाद से ऊपर वाला जो शेप है ना वो ला के मिलाएंगे नीचे तक। और सबसे पहले हम गले को कट कर लेंगे। तो ऊपर वाली मार्किंग पर पहले आपको नहीं कट करना है, जिस तरह से आपका गला है नीचे वाला उस तरह से कट करना है। अब बीच का जो ये कपड़ा हम कट कर रहे हैं इसको कट करके रख लेंगे, क्योंकि इसी को बढ़ा करके हमें पेपर पर कट करना है डिजाइन को। देखिए अब यहाँ पर हम ले लेंगे पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को साइड करेंगे। सबसे पहले जो बीच का पार्ट निकला हुआ है उसको देखिए दोनों साइड से फोल्डेड साइड मिला के रखेंगे और ऊपर के साइड आधा इंच और नीचे के साइड आपको लंबाई के साइड नीचे से बढ़ा लेना है, क्योंकि इतना कपड़ा हमारा मार्जिन में जाएगा इसलिए पेपर पर हम बढ़ा लेते हैं। ऊपर की साइड से एकदम गले के साइड से आपको कट करना है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। बस नीचे के साइड और साइड में ही आपको आधा आधा इंच बढ़ाना है। यहाँ पर पेपर पेस्टिंग डबल फोल्ड करके रखे हैं और बंद भाग की तरफ बंद भाग को आपको मिला के रख लेना है। जिस तरह से आप गले का कटिंग किए हैं एकदम उसी के बराबर से आपको पेपर पेस्टिंग के ऊपर मार्किंग करनी है। मार्किंग यहाँ पे डार्क कर लेंगे और इसको भी हम कट कर ले रहे हैं यहाँ से।
कट करने के बाद से अब एक इंच के दूरी पर बाहर के साइड मार्जिन के लिए कट करके इसको निकाल लेंगे। और यहाँ पे मेरे पास अस्तर का कपड़ा नहीं बचा था, इसके लिए मैं अस्तर वाले पार्ट के ऊपर यानी गले के ऊपर अच्छे से मिलाते हुए स्टिच कर लूँगी। आप चाहें तो प्रेस से इसे चिपका सकते हैं, बट इस टाइम लाइट नहीं था, इसकी वजह से मैं सिलाई करके इसको सेट कर ले रही हूँ। अगर आपका जो साड़ी का मेन पीस है पतला में है तो आप इस तरह से ना यूज करें, नहीं तो फिर पेपर पेस्टिंग ऊपर से दिखने लगेगा। कपड़ा ऊपर वाला मोटा होना चाहिए, तभी आप इस तरह से पेपर पेस्टिंग यूज कर सकते हैं। अब देखिए मेन कपड़े के सीधे साइड मिलाते हुए इसको रख लेंगे और एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए पूरे गले को स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे देखिए अच्छे से आपको सेट करके रखना है मेन कपड़े के ऊपर, और अंदर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है ना उसको हम कट करके निकाल लेंगे। कट करने के बाद से देखिए पूरे गले में आपको छोटा-छोटा कट लगाना है। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि आपका जो सिलाई है वो नहीं कटना चाहिए। और अब हम देखिए अस्तर वाले पार्ट को बाहर के साइड करते हुए इसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगाएंगे। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, कच्ची सिलाई लगाने के बाद से उसको हम पलट लेंगे और पलट करके आप इसके ऊपर प्रेस लगा लें, नहीं तो फिर गले के ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई आप लगा सकते हैं। अब हम देखिए अस्तर की ऑल राउंड स्टिचिंग करके उसको मेन कपड़े के साथ अच्छे से सेट कर लेंगे। और मेन कपड़े के साथ सेट करने के बाद से अस्तर के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है मेन कपड़े में का उसको हम कट करके यहाँ से बराबर कर लेंगे। नीचे से भी आप बराबर कर लें। और बराबर करने के बाद से यहाँ पर हम कॉटन वाली पट्टी लेंगे जिसकी चौड़ाई दो इंच है और सीधे साइड से इस पट्टी को स्टिच करके हम अंदर के साइड फोल्ड कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कमर पट्टी हम ज्वाइंट कर लिए हैं और कमर पट्टी ज्वाइंट करने के बाद से इसे अंदर के साइड फोल्ड करते हुए फिर से इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगाएंगे, क्योंकि तुरपाई के बाद से इस सिलाई को हमें खोलना होता है। इसको कर लेंगे साइड में। और यहाँ पर देखिए तीन इंच लंबाई चौड़ाई स्क्वायर में पीस लेंगे और इसको ट्रायंगल में पहले फोल्ड करेंगे, फिर से फोल्ड करना है आपको और इस तरह से डिजाइन आपको रेडी कर लेना है। देखिए दूसरा पीस भी हम सेम आइडिया से रेडी कर रहे हैं।
सिलने के बाद से अब देखिए यहाँ पे रेडीमेड जो डोरी आती है उसी डोरी को लिए हैं और इसके बिल्कुल बीचों बीच में डोरी को फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। बिल्कुल अलग और यूनिक डिज़ाइन है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे दूसरा पीस भी लेंगे और इसके भी बिल्कुल बीचों बीच में डोरी को डबल फोल्ड करते हुए टक कर लेंगे और नीचे का एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके बराबर कर लेंगे। तो दो पीस यहाँ पर हम रेडी कर लिए हैं, बाकी पीस को आपको रेडी करना है। और यहाँ पर सुई धागे के मदद से दोनों पीस का जो नोक है उसको आपस में स्टिच करेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ। यहाँ पर तीन चार बार रिपीट करके आपको अच्छे से टक करना है और टक करने के बाद से बीच में एक हम मोती टक करेंगे। यहाँ पे देखिए, और आप मीडियम साइज का एक मोती ले लें, आप बिल्कुल बीचों बीच में टक कर लें। यहाँ पे दो बार रिपीट कर लेंगे मोती को भी कि पहनने के बाद से खुले ना। और अब देखिए आपको क्या करना है, जो रेडीमेड गोल्डन कलर का डोरी टक की है इसका जहाँ भी नोक है वहाँ पे आपको सुई से दबा देना है, नहीं तो फिर पहनने के बाद से ऊपर के साइड उठने लगेगा। और दबाने के बाद से देखिए इसके बीच में सुई को निकालेंगे और इसके बिल्कुल बीचों बीच में भी एक मोती टक कर लेंगे ताकि इसका लुक और अच्छा आ जाए। बैक में करके देखिए इसको बांध लेंगे और बांधने के बाद से दूसरा साइड हमारा बचा है, इसका भी जो कॉर्नर है ना गोल्डन कलर का डोरी का, उसको अच्छे से एक दो बार टक करेंगे। यहाँ पे देखिए किस तरह से मैं कर रही हूँ। और नीचे से सुई को आपको निकालना है बिल्कुल बीचों बीच में और बीच में भी यहाँ पर हम टक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दूसरे साइड भी हम टक कर लिए हैं और बाकी पीस को सेम आइडिया से रेडी करना है। और रेडी करने के बाद से जो बढ़ा करके हम पेपर कट किए थे, बीच का जो कपड़ा निकला था हमारा गले का, उसी पेपर के ऊपर आपको इसको रख के स्टिच करना है। देखिए इस तरह से आपको कर लेना है, एकदम अच्छे से मिलाते हुए आपस में इसको सेट करते हुए स्टिच करना है। सबसे पहले ऊपर के साइड से स्टिच करेंगे और जिस तरह से आपका पेपर का कटिंग है उसी शेप में आपको इसे इस पे रख के सिलना है। आप देख सकते हैं किस तरह से अच्छे से मिला करके मैं पूरे डिजाइन वाले पीस को पेपर के साथ सेट कर रही हूँ। सेम आइडिया से आपको भी कर लेना है। ऊपर की साइड सेट करने के बाद से अब देखिए उसी सिलाई को हम नीचे की साइड लाएंगे और नीचे की साइड लाने के बाद से आपस में इसको मिला के रखेंगे और नीचे से भी इसको सेट करके स्टिच कर लेंगे।
देखिए नीचे की साइड भी सेट करके हम सिलाई लगा लिए हैं और सिलाई लगाने के बाद से आपको जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेना है। पेपर के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसको उल्टा करके उसे कट करके निकाल लेना है। निकालने के बाद से यहाँ पर अब हम नीचे से भी इसको अच्छे से बराबर कर लेंगे। यहाँ पे देखिए दो इंच चौड़ी पट्टी लेंगे जो उरेबी पट्टी होगी और इस पट्टी को हम उल्टे साइड से सिल करके सीधे साइड फोल्ड करेंगे। इस तरह से पट्टी को डबल फोल्ड करके सिलिए और डबल फोल्ड करके यहाँ पे हम सिल लिए हैं। अब इसको हम सीधे साइड पलट लेंगे पट्टी को और सीधे साइड पलट करके आपको कॉर्नर की सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हम पतला सा लेस यूज कर रहे हैं ताकि इसका जो लुक है और अच्छा आ जाए। तो आपको अपने मैचिंग के हिसाब से लेस लगा लेना है। यहाँ पे आप पतला लेस ही यूज करें। इसको लगाने के बाद से देखिए दोनों का सेंटर मिलाते हुए इसको इस तरह से रख के सेट कर लेंगे और सेट करके यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और जो डिजाइन वाला पार्ट है उसको बैक पार्ट के साथ सेट कर लेंगे। यहाँ पे आपको आधा इंच चढ़ाते हुए सिलना है, नहीं तो फिर पहनने के बाद से फंसक सकता है डिजाइन आपका। लास्ट तक देखिए इसको हम स्टिच कर लिए हैं और स्टिच करने के बाद से यहाँ पर हमारा डिजाइन सेट हो जाएगा। डिजाइन को सेट करने के बाद से अब हम नीचे की साइड भी लेस यूज कर रहे हैं। जो वाला लेस, जो लेस हम ऊपर की साइड लगाए थे उसी लेस को हम नीचे के साइड लगा रहे हैं। लेस को लगाने के बाद से अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हम मार्किंग करेंगे राउंड देते हुए और इसी मार्किंग को देखिए बीच से फोल्ड करके दूसरे साइड भी कर लेंगे। हाथ से हल्का सा प्रेस कीजिएगा तो ये वाला जो निशान है दूसरे साइड भी आ जाएगा। और इसी निशान के ऊपर हम एक लेयर लेस पहले लगाएंगे, उसके बाद से दो, दो लेयर लेस यूज करेंगे यहाँ पर हम। तो देखिए फ्रेंड्स एक लेयर लेस यहाँ पर हमारा लग चुका है और एक चाप की दूरी पर दूसरा लेयर भी यहाँ पर हम लगा लेंगे। बीच की जो गैपिंग है बराबर से आपको छोड़नी है। दूसरे साइड भी सेम आइडिया से लेस को अटैच कर लिए हैं और अब हम बैक में टक्स लगा लेंगे जिस तरह से नॉर्मल ब्लाउज में लगाते हैं। टक्स लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब इसमें हम फैब्रिक लटकन लगाएंगे। तो लटकन के लिए यहाँ पे चार कोर कपड़ा लेंगे और उसको डबल फोल्ड करके बीच से, यानी बीच से ट्रायंगल में फोल्ड करके चारों तरफ से स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद से देखिए यहाँ पर हम लेस लगा रहे हैं। नीचे से आपको बिल्कुल पाइपिंग के बराबर कपड़े को छोड़ देना है और लेस को लगा लेना है।
यहाँ पे ब्लाउज के मैचिंग से हमारा लटकन हो जाएगा। और देखिए रेडीमेड डोरी लेंगे, रेडीमेड डोरी बीच में रख के उसको ट्रायंगल में फिर से फोल्ड करके जिस तरह से नॉर्मल लटकन हम स्टिच करते हैं सेम उसी तरह से कर लेंगे। दूसरा पीस भी इसी तरह से रेडी करेंगे और रेडी करने के बाद से यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स लटकन का हमारा दो पीस यहाँ पर रेडी हो जाएगा और दोनों पीस को हम टक कर लेंगे तीन तीन इंच नीचे की साइड। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए हमारा डिजाइन कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ बताने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दे। फाइनल लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा आया।